नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने वाला हूं D R C zero three A की filing का process क्या होगा, कैसे आपको D R C zero three A file करना होगा और इसके लिए एडवाइजरी भी है। डिटेल में समझेंगे कि D R C zero three A कैसे फाइल करना होगा। कोई भी आपको अगर GST में demand रेज होती है तो demand के अगेंस्ट में जो पेमेंट्स होगी, अब उसका मेथड चेंज हो रहा है D R C zero three A के थ्रू कैसे फाइल करोगे, चलिए समझेंगे डिटेल में। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ समझने को मिलेगा। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले हम एडवाइजरी के बारे में समझते हैं। D R C zero three A है, किस हिसाब से filing करनी है, क्या एडवाइजरी है, समझते हैं। सो दोस्तों, पहले पॉइंट में गवर्नमेंट कह रही है कि ये ऑब्जर्व किया गया है टैक्स पेयर ने demand की जो पेमेंट है, कौन सी demand, जो ऑर्डर इशू हुआ या demand इशू हुआ है डी आर सी सेवन में, D R C zero eight में, एम ओ वी नाइन के अंदर या एम ओ वी इलेवन में या A P L zero four के अंदर, A P L zero four में जो अपील वाली होती है, ठीक है। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि अगर आपको ऑर्डर इशू हो गया डी आर सी सेवन में, डी आर सी सेवन में क्या होता है, जब आप रिप्लाई देते हैं assessment टेन का, G S D R C one का, अगर ये सभी रिप्लाई को रिजेक्ट कर दिया जाता है तो ऑर्डर इशू कर देते हैं डिपार्टमेंट की, भाई D R C zero seven में ऑर्डर इशू कर दिया और demand रेज हो जाती है। इसी प्रकार से जी आर डी आर सी एट में demand रेज हो जाती है। M O V nine, M O V nine कब होता है, जब व्हीकल रास्ते में पकड़ा जाए और डिटेंशन किया जाए, तो साइजर एंड डिटेंशन के केस में आपकी गाड़ी को पकड़ लिया जाता है, उस केस में demand रेज कर दी जाती है। A P L zero four के अंदर भी आप अमाउंट जमा कराते हो जब अपील के प्रोसेस में होते हो तो, तो ये सभी अमाउंट आप क्या करते हो, D R C zero three के थ्रू जमा करा देते हो। जबकि portal पे एक ऑप्शन है पेमेंट ओवर demand, इस ऑप्शन में जाके जमा कराना होता है demand की। तो बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे टैक्स पेयर ने इस ऑप्शन का यूज़ नहीं किया है, पेमेंट ओवर demand. तो जो demand पे किया वो demand क्लोज नहीं हुई इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर में। तो इसको, इस इशू को ठीक करने के लिए गवर्नमेंट ने एक न्यू फॉर्म नोटिफाइड किया था, नोटिफिकेशन नंबर बारह ऑब्लिक चौबीस को देख सकते हो, जो कि दस जुलाई चौबीस को इशू हुआ है। इस फॉर्म का नाम है D R C zero three A, ठीक है। दूसरे पॉइंट में गवर्नमेंट कह रही है, इसीलिए इस इशू को ठीक करने के लिए गवर्नमेंट ने नया फॉर्म इशू किया D R C zero three A. D R C zero three A में आपको करना क्या है, जो D R C zero three की पेमेंट करी है आपने demand की, उसकी detail D R C zero three A में देना है कि ये पेमेंट किससे रिलेटेड है, किस demand की है। इसी के लिए गौर जी एस टी एन ने GST portal पे D R C zero three A form जो है वो अवेलेबल कर दिया है portal पे। अगर आपने payment D R C zero three के थ्रू करी है demand की पेमेंट, तो उसकी डिटेल अब आपको इस फॉर्म में देनी पड़ेगी D R C zero three A के अंदर, और अपनी पेमेंट को लिंक करना होगा कौन से demand से है।
केवल कौन कौन सी पेमेंट लिंक हो सकती है? केवल जो DRC-03 में पेमेंट की गई है वॉलेंटरली या अदर के ऑप्शन को सेलेक्ट करके, केवल उसी पेमेंट की डिटेल्स आपको DRC-03A में देना है कि कौन से डिमांड की पेमेंट है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट कह रही है कि देखो इसी के हिसाब से टैक्स पेयर को रिक्वायर्ड होगा DRC-03 का जो ARN है वो उसको एंटर करना है डिमांड ऑर्डर के साथ में और सेलेक्ट करना है अपना डिमांड किसके, कौन से डिमांड के अगेंस्ट में आपने DRC-03 पे किया है, ठीक है। जो DRC-03 की इन्फॉर्मेशन होगी वो ऑटो पॉपुलेटेड होगी और डिमांड की इन्फॉर्मेशन भी ऑटो पॉपुलेटेड होगी। वहाँ से आप उसकी इन्फॉर्मेशन को भर के अपने डिमांड को यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, उसकी पेमेंट की डिमांड को एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप एडजस्टमेंट कर देंगे करस्पॉन्डिंग एंट्री ऑटोमेटिकली पोस्ट हो जाएगी लाइबिलिटी, टैक्स पेयर की लाइबिलिटी लेजर के अंदर। इसको समझते हैं कि प्रोसेस कैसे होगा DRC-03A का। तो देखो DRC-03 का जो फॉर्म है वो आपको कहाँ दिखेगा, तो GST portal पर लॉगिन करने के बाद माई एप्लीकेशन में जाएंगे, वहाँ पे आपको फॉर्म DRC-03A पे जाना है, वहाँ आपको फॉर्म दिखेगा, date of filing, cause of payment, period आएगा, फिर DRC-03 form DRC-03 का जो बैलेंस है वो आएगा वहाँ पे निकल के, ठीक है। DRC-03 का रेफरेंस नंबर यहाँ से आएगा, कित-, कौन से हेड में पेमेंट की है वो उसकी डिटेल्स आएगी, ठीक है। Form DRC-03 balance as on, जो DRC-03 के अंदर जो बैलेंस है उसकी डिटेल भी आएगी, कितना कितना बैलेंस है। आपको डिमांड ऑर्डर नंबर भी दिखेगा, वहाँ से आपको करना क्या है, डिमांड ऑर्डर को सेलेक्ट करना है, जिस भी डिमांड के अगेंस्ट में आप एडजस्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है डिमांड ऑर्डर का, डिमांड ऑर्डर को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद वहाँ से आप उसको एडजस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आपको ऑटो पॉपुलेट होकर डिमांड दिखेगा, ये बैलेंस दिखेगा DRC-03A का, और यहाँ आपका डिमांड दिखेगा। डिमांड को सेलेक्ट करके अपने अमाउंट को एडजस्ट करना है, जिस भी डिमांड को आप एडजस्ट करना चाहते हैं वहाँ से वो बैलेंस, देखो एडजस्टमेंट ऑफ डिमांड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ से वो आउटस्टैंडिंग डिमांड एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। Amount paid through cash balance available, जो कैश बैलेंस अवेलेबल होगा उसके थ्रू जो आप पेमेंट करना चाहते हो वो कर सकते हो। अमाउंट टू बी एडजस्ट, ये आएगा amount to be adjust, cash में इतना अमाउंट एडजस्ट होना है, ठीक है। बैलेंस पोस्ट एडजस्टमेंट कैश, तो इतना बैलेंस बच जाएगा जो आपको कैश में एडजस्टमेंट करना है, ठीक है। Amount to be adjusted in credit, credit से भी कितना अमाउंट एडजस्ट होगा वो ये रहा। बैलेंस पोस्ट एडजस्टमेंट क्रेडिट की डिटेल्स ये होगी और आउटस्टैंडिंग डिमांड पोस्ट एडजस्टमेंट ये होगा। फिर एडजस्टमेंट करने के बाद वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक कर लेंगे। वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक अंडरटेकिंग होगी, बस वो अंडरटेकिंग देनी है आपको। उसके बाद यहाँ प्रोसीड टू फाइल वाले बटन पे क्लिक करेंगे, ये बटन है प्रोसीड टू फाइल, देन उसके बाद इस फॉर्म को फाइल कर लेंगे, उसकी एक एक्नॉलेजमेंट नंबर बन के आपकी आएगी। तो एक सिंगल DRC-03 को आप मल्टीपल डिमांड के अगेंस्ट भी एडजस्ट कर सकते हैं। एक single D R C zero one है, उसको एडजस्ट किया जा सकता है पेमेंट के लिए, मल्टीपल डिमांड है उसके अगेंस्ट भी। मल्टीपल D R C zero three है तो उसके एक सिंगल डिमांड के अगेंस्ट भी उसको एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी कोई भी आपको टेक्निकल इश्यूज लगता है तो GST portal के ग्रेवियंस पोर्टल पर जाके वहाँ पर टिकट रेज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस है D R C zero three A का। बाकी मैं आपके आने वाली वीडियो के अंदर डिटेल में लाइव पोर्टल पर करके दिखाऊंगा कि कैसे डिमांड को एडजस्ट किया जाता है, D R C zero three की डिमांड को कैसे एडजस्ट किया जाता है, आने वाले टाइम में आपको बताऊंगा। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।